Potential on the axis of a charged disc तो imagine करो, यह एक disc है जिसका radius बड़ा R है इसके axis के उपर अगर मुझे potential निकालना है तो logic तो यह है कि आप इसमें ते rings लेंगे एक ring का contribution लेंगे सभी rings का contribution, disc का contribution हो जाएगा हमने proof नहीं करना disc का अगर axis X है, radius capital R है कुछ नहीं करना proof यह formula note करेंगे तो बनाए formula register में यह disc है इस disc का radius बनाए R और X distance पे और disc के उपर charge distribution कैसे होती है, sigma surface area wise तो इसके उपर V का formula यह रहेगा इसके उपर V का formula यह रहेगा तो note करे formula तो आप देखेंगे mains के previous year में आपको यह question बिलकुल formula mark करने को आया हुए अगर आप जो लोग previous year कर रहे है तो exactly formula ही डाल दिया उन्होंने तो वो mark करना था ठीक है तो यह formula note कर ले गरे x is the distance जापर V की value हमें निकाल नहीं है अगर आपको डिस्क के सेंटर पर V निकालना है तो x को क्या put करे 0 तो यह note कर ले डिस्क के सेंटर पर यह V का formula है डिस्क के सेंटर पर यह V का formula note कर ले कर दो